हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो अब हम लोगों का नेक्स्ट टॉपिक क्या है? क्या है topic? Good conductors, resistors and insulators. तो इस ELECTRICITY का अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है GOOD CONDUCTORS, RESISTORS और INSULATORS। ये क्या होता है ये अब हम लोग स्टडी करते हैं। तो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस तो आप लोगों ने पढ़ा ना, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस क्या होता है ये तो आप लोग देख लिए। और इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस क्या होता है? कोई भी सबस्टांस का प्रॉपर्टी होता है, गुण होता है। ये क्या है? एक प्रॉपर्टी है। पहला तो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस क्या है? प्रॉपर्टी है। दूसरा क्या है? ये कांस्टेंट वैल्यू है। किसी भी सबस्टांस का वैल्यू ये क्या होता है? कांस्टेंट होता है, वो वेरिएबल नहीं होता है। क्लियर? तो इस इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस के आधार पर जितने भी सबस्टांस हैं उसे तीन भाग में बांट दिया गया। जितने भी सबस्टांसेज हैं उसे क्या किया गया? तीन भागों में विभाजित किया गया। किसके आधार पर? On the basis of electrical resistance, है ना, on the basis of electrical resistance. Electrical resistance के आधार पर यहां जितनी भी सबस्टांस आपको दिखाई देती है आपके आसपास, उन सभी सबस्टांस को तीन भाग में बांटा गया। फर्स्ट सबस्टांस को कहा गया GOOD CONDUCTORS। एक वह सबस्टांस है जो कि आपका ELECTRICITY का अच्छा कंडक्टर्स है। दूसरा जो सबस्टांस है वह है आपका RESISTORS। वह थोड़ा अवरोध पैदा करता है, वह बिजली को प्रभावित प्रवाहित फ्लो होने सही ढंग से नहीं देता है, रोक रोक करके उसे बढ़ा बढ़ाता है। RESISTORS में जब करंट फ्लो करेगा ना तो इसे हर जगह पर इसे रोकेगा, अवरोध मिलेगा। फ्लो तो करेगा लेकिन अवरोध मिलेगा, है ना। फ्लो करेगा तो अवरोध मिलेगा, और जब अवरोध मिलेगा तो गर्मी पैदा होगा, है ना। जैसे आप आगे बढ़ना चाहते हैं, है ना, आप घर से स्कूल जाना चाहते हैं और आपका भाई है जो आपको हाथ पकड़ के रोक रहा है, जाने नहीं दे रहा है, तो पैर घसीटते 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 आप स्कूल पहुंचिएगा ना। तो जब आप स्कूल पैर घसीटते घसीटते पहुंचिएगा तो उस दौरान आपका पैर तो बहुत गर्म हो जाएगा, है ना, गर्म हो जाएगा, यानी कि हर जगह आपका पैर है जो घर्षण हो रहा है, धरती के साथ घर्षण हो रहा है आपके लेग का, फुट का, तो वही RESISTORS है। सेम टाइप्स होता है RESISTORS में। तो सबस्टांस को तीन भाग में बांटा गया, first GOOD CONDUCTOR, second RESISTORS, और तीसरा का नाम बताइए, थर्ड कौन सा सबस्टांस है? INSULATORS।
ये Insulators में तो इतना ज्यादा अवरोध है कि ये ELECTRICITY को परवाह ही नहीं होने देता है। Good Conductors में क्या होगा? करंट का फ्लो इजीली होगा, यहां करंट इजीली फ्लो होगा। क्लियर? Resistors में क्या होगा? रुक रुक करके ब-, बढ़ेगा। और Insulators में जैसे ही करंट आप डालिएगा किसी भी सबस्टांस में यहां पर, तो ये बढ़ने ही नहीं देगा, फर्स्ट दरवाजे पर ही करंट को रोक देगा। माने बहुत हाई वैल्यू इसका रेजिस्टेंस होता है। इसका रेजिस्टेंस जो होता है वो बहुत हाई क्वालिटी का होता है, हाई वैल्यू रेजिस्टेंस होता है किसमें? Insulators में। तो सबस्टांस को तीन भाग में हम लोग विभाजित किए। कौन कौन से भाग हैं, डिवाइड है किए किस किस भाग में? फर्स्ट है हमारा क्या? Good Conductors, दूसरा Resistors और तीसरा Insulators। तो चलिए देखते हैं Good Conductors को, है ना। तो सबसे पहला जो सबस्टांस का टाइप्स है वो है आपका कौन? Good Conductors, माने गुड बॉय। गुड बॉय कौन कौन है? Good Conductors कौन कौन है? जिसके पास इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस लो हो। इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि Good Conductors have low electrical resistance. इसका इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस क्या होगा? Low, low electrical resistance. Clear? Good Conductors have low electrical resistance, है ना। और Good Conductors में ELECTRICITY क्या होगा? इजीली फ्लो होगा, है ना। अलाउज द ELECTRICITY, है ना, अलाउज द, ये अलाउ करता है द ELECTRICITY टू फ्लो, ELECTRICITY को फ्लो करने के लिए ये अलाउ करेगा ELECTRICITY टू फ्लो। कैसे? दिक्कत से नहीं ना, इजीली, आसानी से, इजीली। क्लियर? तो allow the ELECTRICITY to flow easily. और सबसे अच्छा Good Conductors धरती पर है वह हमारा क्या है? Silver. Silver is the best conductor, silver is the best conductor. Good नहीं, बेस्ट है। गुड बेटर बेस्ट में ये क्या है? बेस्ट है। सिल्वर हमारा बेस्ट कंडक्टर है ELECTRICITY का। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं आपका, बहुत अच्छा ELECTRICITY का है कौन? Good Conductors आपके हैं कॉपर, कॉपर वायर, आपके घर में जितना भी ELECTRICITY का वायर है वो किस चीज का है? कॉपर का। सिल्वर का वायर है? नहीं है। क्यों? जबकि सिल्वर तो बेस्ट कंडक्टर है, फिर भी सिल्वर का वायर आपके घर में क्यों नहीं है? क्योंकि सिल्वर बहुत कॉस्टली है कॉपर की तुलना में, लेकिन कॉपर भी बहुत अच्छा कंडक्टर्स है और इससे थोड़ा पुअर कंडक्टर है, लेकिन यह भी बहुत अच्छा कंडक्टर है, वह है आपका एल्यूमिनियम। एल्युमिनियम है ना, एल्युमिनियम, एल एल्युमिनियम, यह भी बेस्ट कंडक्टर है ELECTRICITY का, गुड कंडक्टर है। और भी बहुत सारे ELECTRICITY के गुड कंडक्टर्स हैं। आयरन, आयरन जो है वो भी तो आपका गुड कंडक्टर्स है ELECTRICITY का, है ना। जितना भी मेटल्स है, all metals are good conductors. जितने भी मेटल्स हैं वो सभी के सभी क्या है, गुड कंडक्टर्स हैं ELECTRICITY के, है ना। और जो भी गुड कंडक्टर्स होंगे उसका रेजिस्टेंस क्या होगा, हाई होगा कि लो होगा, ये बताइए। जो जितना अच्छा कंडक्टर्स होगा, जिसकी क्वालिटी कंडक्शन की जितनी ज्यादा अच्छी होगी, उसकी रेजिस्टेंस भी जो होगी वो उतनी ही बेटर होगी, है ना। बेटर होगी कि पुअर होगी? पुअर टू पुअर होगी, पुअर होगी, बेटर नहीं होगी। रेजिस्टेंस उसमें कम से कम पाया जाएगा और जितना कम अवरोध है उतना ही अच्छा उसका क्या है, ELECTRICITY का कंडक्शन अच्छा है, फ्लो ऑफ ELECTRICITY बेटर है। तो एक गुड कंडक्टर्स में रेजिस्टेंस क्या रहता है, पुअर रहता है, लो रहता है, वेरी लो रहता है। कैसा रहता है? वेरी लो। तो अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, Resistors, है ना। Resistors, Resistors लगा हुआ कहां कहां आपने देखा है, जरा पहले हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं। सबसे अच्छा आपके घर में जो एग्जाम्पल है Resistors का वो है इलेक्ट्रिक आयरन, इलेक्ट्रिक आयरन है ना, इलेक्ट्रिक हीटर, इलेक्ट्रिक बल्ब, है ना। ये सब जगह पर आपका Resistors लगाया गया है, जिससे क्या होता है, इलेक्ट्रिक आयरन से क्या आप करते हैं, कपड़े प्रेस करते हैं। इलेक्ट्रिक हीटर पर क्या करते हैं, खाना बनाते हैं। और बिजली का बल्ब क्या करता है, रोशनी देता है, है ना, प्रकाश देता है, लाइट इमिट्स करता है। कैसे? क्योंकि इलेक्ट्रिक आयरन में जब हमारा जो ELECTRICITY जाता है तो यहाँ ELECTRICITY जो फ्लो करता है इस इलेक्ट्रिक आयरन में, तो हर जगह पर अवरोध है, इसे फ्लो ही करने नहीं देगा। तो जब फ्लो नहीं करने देगा तो ELECTRICITY क्या होगा, लूज करेगा।
किस रूप में? In the form of heat, heat के फॉर्म में। और वो हीट के फॉर्म में जब लूज करना शुरू हुआ तो आयरन हमारा गर्म हो जाता है और वो उसी गर्मी का उपयोग करके, उसी हीट का उपयोग करके हम लोग कपड़े प्रेस करते हैं, अपने खाना बनाते हैं और बिजली का बल्ब गर्म होगा और क्या देता है? लाइट देता है। दो चीज वहां हीट और लाइट के रूप में निकल जाता है। तो यहां जो Resistors उपयोग किया जाता है वो जनरली क्या होते हैं? एलॉयज होते हैं। एलॉयज जो सबस्टांस यूज किया जाता है Resistors के रूप में उसे कहते हैं एलॉयज। जैसे आपके हैं nichrome, N I C H R O M E, nichrome. Nichrome क्या है? रजिस्टर है। और भी है मैगनीन, मैगनीन, मैगनीन क्या है? रजिस्टर है। क्लियर है? कॉन्स्टेंटन, कॉन्स्टेंटन ये भी रजिस्टर है, है ना। कॉन्स्टेंटन भी आपका रजिस्टर है, जिसे कि हम लोग ऑल्सो कहते हैं क्या? यूरेका। इसी का दूसरा नाम है यूरेका, कॉन्स्टेंटन का, है ना। C O N S T A N T, इसमें लास्ट में जुट गया क्या? कांस्टेंट में ए एन, कॉन्स्टेंटन हो गया। यूरेका, नाइक्रोम और मैगनीन, ये तीन इंपॉर्टेंट Resistors हैं जिसमें कि हाई क्वालिटी का Resistors होता है, है ना। इनके पास क्वाइट हाई रेजिस्टेंस होता है, है ना, एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस होता है। ELECTRICITY तो फ्लो कर जाएगा लेकिन हर जगह पर यहां अवरोध है, हर जगह पर अवरोध है। फ्लो करेगा लेकिन अवरोध के साथ, ऐसे ही नहीं जाने देंगे आपको। हर जगह चेक पोस्ट लगा हुआ है और चेक पोस्ट लगा हुआ है तो नजराना देना ही पड़ेगा, चाहे हीट के रूप में दीजिए चाहे लाइट के रूप में दीजिए। और इसी चलते वो क्या है? Resistors है, है ना। और Resistors का यूज कहां कहां होता है ये तो आपको समझ में आ गया, है ना। तो Resistors क्या करता है? करंट को रिड्यूस कर देता है सर्किट में फ्लो होने से। Resistors का दूसरा यूज क्या है कि ये Resistors, और कोई भी हम यदि सर्किट बना रहे हैं और उस सर्किट में हमको करंट को रिड्यूस कराना है तो वहां क्या यूज करते हैं? Resistors. ये Resistors रिड्यूसेज द करंट, ये करंट को क्या करेगा? रिड्यूस कर देता है। इन अ सर्किट, सर्किट में करंट को कौन रिड्यूस करता है? तो Resistors, ये याद रखेंगे, ओके। और नेक्स्ट लास्ट टाइप्स ऑफ सबस्टांस है वो कौन सा सबस्टांस है, कौन सा बताया हूं मैं, तीसरा क्या है? हाँ बोलिए, थर्ड का Insulators. ओके, अब Insulators आइए। आपके घर के बगल में ट्रांसफार्मर है, इलेक्ट्रिक वायर है, उसे जब भी देखते होंगे इलेक्ट्रिक का जो मिस्त्री आता है बनाने तो हाथ में दस्ताना लगा लेता है। क्यों लगाता है? ताकि करंट उसके शरीर में प्रवाहित ना हो, करंट का फ्लो उसके शरीर में नहीं हो। तो वैसा सबस्टांस जिसका रेजिस्टेंस बहुत हाई हो, इनफाइनाइटली हाई इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस हो। Insulators हैव, Insulators के पास क्या होता है? इनफाइनाइटली, इनफाइनाइटली माने मत कहिए अतुल्य हनुमान जी की तरह है ना, है हाई इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस होता है। वो बिजली को प्रवाहित होने देगा ही नहीं, चाहे जो हो जाए। इनफाइनाइटली हाई इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस होता है, वो सबस्टांस क्या होता है? Insulators होता है। तो Insulators क्या करेगा? आपको ELECTRICITY को अलाउ ही नहीं करेगा कि फ्लो करे। अगर यहां पर आप Insulators लगा दिए और यहां से आप करंट फ्लो कराइएगा तो ये करंट यहीं रुक जाएगा, इसके आगे करंट जाएगा ही नहीं। ये ऐसा चेक पोस्ट है, ऐसा यहां ऑफिसर बैठा है कि यहां से करंट को फ्लो करने नहीं देगा। तो an insulator does not allow, है ना, डज नॉट अलाउ, ये क्या करता है? Does not allow electricity to flow, electricity to flow through it, है ना, अपने में से ELECTRICITY को ये फ्लो होने नहीं देता है। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल हमारा है रबर, है ना। रबर जो है वो बहुत बढ़िया Insulators है, है ना, एक एक्सेलेंट इंसुलेटर है, इज एन एक्सेलेंट इंसुलेटर, माने गजब का क्वालिटी का ये Insulators है। इसीलिए जितने भी बिजली मिस्त्री होते हैं वो बिजली बनाने के पहले हाथों में रबर के दस्ताने पहन लेते हैं और उसके बाद आराम से उसी हाथ से पकड़ करके वायरिंग को ठीक कर देते हैं, क्योंकि रबर जो है वो आपका बहुत अच्छा इलेक्ट्रिकल Insulators है। और भी एग्जाम्पल है इलेक्ट्रिकल Insulators के, क्या है? ड्राई वुड, सूखा हुआ वुड, लकड़ी, लकड़ी जो सूखी हुई रहे तो वो बहुत अच्छा Insulators है, लेकिन अगर लकड़ी पानी से भींग गया तब तो वो GOOD CONDUCTORS हो जाता है, है ना, बैड कंडक्टर से GOOD CONDUCTORS हो जाता है। इसलिए भींगी हुई लकड़ी से कभी भी बिजली के तार को नहीं छूना चाहिए, है ना। ड्राई वुड, ड्राई वुड जो है वो क्या है आपका?
ड्राई वुड क्या है? Insulators है। कैसा इंसुलेटर्स है? बहुत अच्छा इंसुलेटर्स है, है ना। और वेट वुड, वेट वुड क्या इंसुलेटर्स है? नहीं ना, ये इंसुलेटर्स नहीं है। प्लास्टिक्स, कोई भी चीज अगर भींग जाएगा ना पानी से तो वो इंसुलेटर्स नहीं रहेगा, क्योंकि water is a good conductor. Water एक अच्छा कंडक्टर है। क्यों? क्योंकि उसमें मिनरल्स पाए जाते हैं, मेटल्स पाए जाते हैं, मिनरल्स, और वो आपका ELECTRICITY का फ्लो कराते हैं, है ना। तो ड्राई वुड आपका इंसुलेटर्स है, प्लास्टिक्स आपका क्या इंसुलेटर्स है, रबर क्या है, इंसुलेटर्स है। तो आपने यहां देख लिया कि GOOD CONDUCTORS क्या होता है, इंसुलेटर्स क्या होता है और Resistors क्या होता है। Okay, thank you. Now we meet after break.